Hello everyone, welcome to BrainShocks। तो इस सीरीज में हम कर रहे हैं माइक्रो प्रोसेसर 8085 के इंस्ट्रक्शन सेट, ठीक है। तो ऑलरेडी हम काफी तीन वीडियोस हो चुकी है हमारी, हमने डेटा वाली इंस्ट्रक्शन कर रहे हैं अभी, और हाफ हम कर चुके हैं move R comma M, move M comma R, move R comma R, ठीक है, और L D A, S T A. अब जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है हमारी वो है LDAX, ठीक है, बिल्कुल एल डी ए जैसी है, लोड एक्यूमुलेटर इनडायरेक्टली, ठीक है। एल डी ए हम क्या कर रहे थे, हम एड्रेस दे रहे थे direct, बट यहाँ पे हम एड्रेस नहीं देंगे इनडायरेक्टली, कि जो एड्रेस है ना वो डायरेक्टली नहीं, वो किसी register पेयर में है, ठीक है, जैसे बीसी या डीई। यहाँ पे एचएल नहीं आएगा क्योंकि वो इंस्ट्रक्शन हमारे पास पहले ही है, मूव ए कोमा एम, ठीक है। मूव ए कोमा एम का क्या मतलब है, एचएल पेयर मिलके जो डेटा बना रहा है वो एज ए एड्रेस यूज होएगा और उस एड्रेस पे जो डेटा पड़ा वो ए में आ जाएगा, ठीक है। तो basically L D A X R P ये मूव ए कोमा एम जैसे ही है, बट इसमें जो register पेयर है वो कुछ भी हो सकता है, बी सी या डी ई, ठीक है। एम में अपने को पता है कि फिक्स है कि register पेयर जो होगा वो एच एल होगा। तो ये क्या करता है, load accumulator with the content of memory location pointed indirectly by the register pair specified in the instruction. तो जैसे हमने, हमें क्या करना है, ये कोई एड्रेस है 2345, वहां पे कुछ डेटा पड़ा है वो हमें एक्यूमुलेटर में डालना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, पहले ये वाला एड्रेस हमने क्या किया, बीसी register पेयर है उसमें डाल दिया, ठीक है। उसके बाद हमने डाल दिया LDAXB। इसका मतलब क्या है कि जो बीसी register पेयर है उसमें जो डेटा पड़ा है 2345 वो एज ए हम एड्रेस वो किसी मेमोरी लोकेशन को पॉइंट कर रहा है 2345, और उस लोकेशन पर जो डेटा है 22H वो एक्यूमुलेटर में मूव हो जाए, ठीक है। तो ये कितने बाइट की इंस्ट्रक्शन होगी, ओनली 1 बाइट। मशीन साइकिल इसमें दो होंगे, एक तो हमारा ऑपकोड फेच हो गया, ऑपकोड फेच होने के बाद हमने डेटा रीड करना है मेमोरी से, तो मेमोरी रीड हो गया। तो opcode fetch memory read, 4T states opcode के लिए, 3T states memory read के लिए, ये हो गया register indirect, ठीक है, कि जो एड्रेस है वो हमने किसी register में डाला हुआ है तो इनडायरेक्ट हो गया और कोई फ्लैग इफेक्ट नहीं होंगे। उसके बाद आता है STAX RP, ठीक है, आरपी register पेयर। ये बिल्कुल उल्टा हो गया उससे कि अभी हमें एक्यूमुलेटर का डेटा स्टोर करना है एक मेमोरी लोकेशन पे, और वो मेमोरी लोकेशन का एड्रेस हमने एक register पेयर में डाल रखा है। तो इसमें वही चीज है कि बीसी या डीई कुछ भी हो सकता है। तो अभी देखो ए में है 23H और हमने क्या किया, डीई register पेयर में डाल दिया 1249, ठीक है। तो STAXD का क्या मतलब है कि हम एक्यूमुलेटर का डेटा स्टोर करेंगे उस मेमोरी लोकेशन पे जो डीई में है, ठीक है? तो वहाँ पे कुछ भी डेटा हो सकता है, जो अक्यूमुलेटर वाला डेटा है वो यहाँ पे जाके स्टोर हो जाएगा, ठीक है? तो ये भी 1 byte का है, दो मशीन साइकिल, ऑपकोड फेच, और इसमें आएगा मेमोरी राइट, क्योंकि हम मेमोरी में डेटा मूव कर रहे हैं, तो मेमोरी राइट आ गया। Forty states, three T, seven T, ये भी सेम है, register indirect और नो फ्लैग अफेक्टेड। अब इसके बाद आता है L X I R P register pair, कुछ भी हो सकता है, B C, D E, H L, S P और 16 बिट डेटा। जैसे मूव हम क्या कर रहे हैं अभी किसी register पेयर में डायरेक्टली डेटा डाल रहे हैं। जैसे हमें मुझे बी सी register पेयर में मान लो कि 4050 डेटा मूव करना है, यानी कि बी में जाएगा 40 और सी में जाएगा 50, तो उसके लिए होती है एल एक्स आई बी और साथ में हमने डेटा लिख दिया, ठीक है। तो ये कितने बाइट की हो जाएगी, 3 बाइट की। सबसे पहले तो होगा एल एक्स आई बी, हमें पता चलेगा कि मुझे बी सी register पेयर में डेटा मूव करना है, कौन सा डेटा मूव करना है वो यहाँ पे आ गया कि 50, ये पहले लोअर सी में मूव करो, ठीक है, पहले लोअर वाला आएगा फिर हायर वाला आएगा, ठीक है, 40। अब इसमें 3 बाइट का हो गया, ठीक है, और 3 मशीन साइकिल हो गए, पहले ऑपकोड फेच, फिर मेमोरी रीड, उसके बाद मेमोरी रीड, ठीक है, 40, 3T, 3T। अब ये कौन सा हो गया, Immediate. Immediate हो गया ना कि जो भी डेटा मूव करना है वो मैंने Immediate इंस्ट्रक्शन में ही डाल रखा है, ना किसी register में डाला है, ना किसी मेमोरी लोकेशन में डाला है, डायरेक्टली इंस्ट्रक्शन के साथ में डाल दिया, तो वो हो गया Immediate एड्रेसिंग और कोई फ्लैग इसमें अफेक्ट नहीं होता है। नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है एमवीआई, मूव Immediate. तो बस बिल्कुल जो एल एक्स आई जैसी होगी, बस इसमें जो है ये अपने एक register के लिए, ये था register पेयर के लिए, तो move M V I R eight bit data, ठीक है, नाम में ही Immediate है, addressing मोड भी Immediate एड्रेसिंग है। अब मुझे किसी भी register में जो कुछ डेटा मूव कर रहा है वो मैं साथ के साथ इंस्ट्रक्शन में ही लिख दूँगा, M V I A comma data, M V I C comma data, ऐसे। तो ये 2 बाइट का हो जाएगा, एक तो हो जाएगा M V I B, M V I A, कुछ भी होगा ऑप कोड, उसके बाद ऑपरेंड हम तुरंत साथ में दे देंगे, ठीक है, 2 मशीन साइकिल हो जाएँगे, ऑप कोड फेच और memory read, opcode fetch, memory read, immediate addressing, ठीक है। और सेम चीज हम क्या कर सकते हैं, सेम चीज हम मेमोरी के साथ भी कर सकते हैं कि जो हम 8 बिट का डेटा है वो डायरेक्टली किसी मेमोरी में स्टोर कर सकते हैं, और मेमोरी का जो एड्रेस है वो कौन डिफाइन करता है, वो एच एल पेयर है ना, ये तो फिक्स है हमारा। Move immediately the 8 bit data specified in the instruction to the memory location pointed by HL register pair, ठीक है। एच एल register पेयर जो है उसमें 3000 है, ठीक है, हमने डाल रखा है कि हमने 3000 में कुछ डेटा मूव करना था, तो एच एल register पेयर किसको पॉइंट कर रहा है, 3000 को, तो इसलिए M V I M comma twenty three, twenty three चला जाएगा उस एड्रेस पे जिसको एच एल पॉइंट कर रहा है, यानी कि 3000, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, 2 बाइट का, क्योंकि इसमें क्या है ऑपकोड आ जाएगा, उसके बाद डेटा आ जाएगा, ठीक है। और इसमें मेमोरी साइकिल कितने आएंगे, पहले तो ऑपकोड फेच, फिर मेमोरी रीड, उसके बाद हमें डेटा राइट भी तो करना है मेमोरी में, तो मेमोरी राइट भी आ जाएगा। Four T, three T, three T, ठीक है। और ये देखो मिक्स एड्रेसिंग मोड हो गया, Immediate और register indirect. Immediate कैसे हो गया, इसकी वजह से कि हमने तुरंत डेटा दे रखा है Immediate. और register indirect क्यों बोल रहे हैं हम, क्योंकि जो मेमोरी लोकेशन है जहां पे हमें डेटा मूव करना है, स्टोर करना है, वो मेमोरी लोकेशन कोई register पॉइंट कर रहा है, तो इसलिए ये register indirect भी हो गया, ठीक है। इसमें कोई फ्लैग इफेक्टेड नहीं होते। उसके बाद आती है exchange, X C H G. Exchange instruction क्या करती है, बस जो एच एल register पेयर है और डी ई register पेयर है उसके कंटेंट को एक्सचेंज करेगी, ठीक है, ये ध्यान रखना। सपोज करो एच एल में था two three four five, D A में था थ्री फाइव सिक्स सेवन। अगर मैंने एक्सचेंज इंस्ट्रक्शन लगाई तो उसके एग्जीक्यूट होने के बाद दोनों के कंटेंट क्या हो गए, एच एल का कंटेंट चला गया डी ई में और डी ई का चला गया एच एल में, बस यही है। और ये 1 बाइट का है, एक ही मशीन साइकिल है, ऑपकोड फेच, फोर्टी स्टेट और हो गया register indirect, sorry <clears throat> register addressing. क्यों? क्योंकि register टू register मूव हो रहा है तो register एड्रेसिंग हो गया, ठीक है। जैसे मूव ए कॉमा बी है वैसे ही हो गया, बट इसमें एक्सचेंज हो रहा है। अब एक इंस्ट्रक्शन है LHLD sixteen bit address, इसको बोलते हैं load H L pair directly. तो जैसे हम एल डी ए करते हैं कि लोड एक्यूमुलेटर डायरेक्टली, तो इसमें भी क्या करना है, LHLD, उसके बाद हम एड्रेस दे देते हैं कि हमें इस एड्रेस का डेटा मूव करना है। बट एच एल तो सोलह बिट register पेयर है, दो register आएंगे, तो इसमें क्या होगा कि जो एड्रेस हमने स्पेसिफाई किया ना इंस्ट्रक्शन में कि टू जीरो फोर जीरो, उस एड्रेस पे जो डेटा पड़ा है, पहले वाला डेटा तो जाएगा एल में, उस एड्रेस के नेक्स्ट लोकेशन वाला डेटा जाएगा एच, ठीक है। ये बिल्कुल एलडीए जैसा है, बट इसमें डिफरेंस ये है कि एक्यूमुलेटर हमारा एट बिट का register हो गया, एचएल यहाँ पे दो register हो गए, ठीक है, register पेयर हो गया सोलह बिट का, तो इसलिए हम अपने दो लोकेशन यूज किए। तो ये 3 बाइट का हो गया, ठीक है, एक तो ऑप कोड और फिर बाद में हमने एड्रेस दिया है। पांच मशीन साइकिल हो गए, क्योंकि पहले तो हमने किया ऑप कोड फेच किया, फिर ये रीड, ये रीड किया, ये रीड किया, उसके बाद ये वाले दोनों रीड किए, ठीक है। तो फोर्टी और फोर इंटू थ्री टी सोलह टी, ये हो गया direct एड्रेसिंग, कि मैंने direct एड्रेस स्पेसिफाई कर दिया, ठीक है।
SHLD, ये उल्टा हो गया, store H L content directly. तो SHLD, अब सपोज करो एच एल में कुछ डेटा था, एच में था 40, एल में था 50, मैंने क्या किया H SHLD 3000, तो जो आप एच एल का कंटेंट है वो 3000 पे कॉपी कर दो, ठीक है। बट एच एल हमारा 16 बिट का है, तो क्या होगा 3000 पे कॉपी कौन सा होगा, मूव होगा एल वाला, ठीक है, एल का डेटा लोअर बाइट, ठीक है। यहाँ कुछ भी हो सकता है, यहाँ पे 50 एच आ जाएगा। उसकी नेक्स्ट लोकेशन पे होगा एच का डेटा 40, ठीक है, यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, ठीक है। LHLD SHLD बिल्कुल आपस में उल्टा हो गया। <clears throat> और 3 बाइट है, 5 मशीन साइकिल है, बस इसमें मशीन साइकिल ये वाले अलग हो गए, इसमें मेमोरी राइट हो गया क्योंकि हम यहाँ पे मेमोरी में डेटा वो कर रहे हैं, और ये हो गया direct एड्रेसिंग, और कोई फ्लैग इसमें इफेक्ट नहीं होता, ठीक है। ये टेबल है सारी जो डेटा वाली इंस्ट्रक्शन है कि डेटा को भी डेटा ट्रांसफर इंस्ट्रक्शन, तो देखो मूव वाली हो गई, एड्रेसिंग मोड लिखा हुआ है, register, register indirect, और कितने बाइट के इंस्ट्रक्शन है, एंड इसमें कितने मशीन साइकिल आते हैं और कितनी टी स्टेट्स आती हैं, ठीक है। अब इसको हम करते हैं सिमुलेट करके देखते हैं। सबसे पहली इंस्ट्रक्शन थी हमारी LDAXRP, ठीक है, LDAXRP हम register पेयर लेते हैं बी। अब मुझे लोड करना है एक्यूमुलेटर को register पेयर, जो BC register pair data जो एड्रेस, अ, को पॉइंट कर रहा है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, या तो इसको direct लिख देता हूँ मैं ना, एक एड्रेस लिख देता हूँ, मैं लिखता हूँ 0820 ना, 020 एड्रेस लिख दिया। अब इस पे मैंने लिख-, अ, यहाँ पे डेटा डाल दिया मैंने नाइन ई, ठीक है। तो इस इंस्ट्रक्शन के बाद जो बीसी register पेयर एड्रेस को पॉइंट कर रहा है, यानी कि ये वाला 0820, वो डेटा एक्यूमुलेटर में लोड हो जाएगा, ठीक है। सेकंड इंस्ट्रक्शन है हमारी STAX, यहाँ पे डी। इसका मतलब यह है कि एक्यूमुलेटर में जो डेटा पड़ा है वो जो DE register pair address specify कर रहा है 0822, वहां पे मेमोरी में कॉपी हो जाएगा, यानी कि इस एड्रेस पे, ठीक है। एंड थर्ड इंस्ट्रक्शन है LHLD, जहाँ इसके बाद करते हैं हम एक्सचेंज, या फिर LXI H comma zero eight two four, ठीक है। ये क्या करता है, ये किसी भी register पेयर में डेटा मूव कर देगा 0824, ठीक है। तो ये क्या करेगा, एच एल पेयर में 0824 मूव हो जाएगा, एच में मूव होएगा 08, एल में होगा 24, ठीक है। हम्म, इसके बाद क्या कर सकते हैं हम, इसके बाद ई एक्स एच जी एक्सचेंज, ये एच एल पेयर और डी ई पेयर के कंटेंट को एक्सचेंज कर देगा।
इसके बाद LHLD, तो ये लोड करेगा एच एल पेयर के डेटा को जो हमने एड्रेस स्पेसिफाई किया है। इसका एड्रेस लिखते हैं हम zero eight three zero H, ठीक है। यहाँ पे मैं कुछ डेटा डाल देता हूँ, हम्म, यहाँ डालते हैं 56 और यहाँ पे डाल दिया एफ एफ, ठीक है। और SHLD स्टोर करेगा एच एल, हम्म, का डेटा किस कहाँ पे, zero eight three two H, ठीक है। ये हमारी सारी इंस्ट्रक्शन आ गया आज के। तो देखो इसको करते हैं हम एक एक करके रन। सबसे पहले देखो, सबसे पहले आया है LDAX बी, तो इसका मतलब है बी सी register पेयर जिस एड्रेस को पॉइंट कर रहा है उस एड्रेस पे जो डेटा पड़ा है वो एक्यूमुलेटर में लोड हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे zero eight two zero, zero eight two zero ये रहा नाइन ई, तो इसको मैं एग्जीक्यूट करूंगा तो नाइन ई जो है एक्यूमुलेटर में आ जाएगा, ठीक है। एक्यूमुलेटर में आ गया नाइन ई। अब इसके बाद नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है STAX D, इसका मतलब जो एक्यूमुलेटर में डेटा पड़ा है वो उस मेमोरी लोकेशन पे डालना है जिसको डी यानी कि डी ई स्पेसिफाई कर रहा है, पॉइंट कर रहा है, यानी कि zero eight double two, zero eight double two कहाँ पे है, ये वाला, तो एक्यूमुलेटर का डेटा यहाँ पे चला जाएगा यानी कि नाइन ई, ठीक है, नाइन ई यहाँ पे आ गया। इसके बाद क्या बोल रहा है कि LXI H, तो ये क्या करेगा, एच एल पेयर में डायरेक्टली, अ, Immediate zero eight two zero डाल देगा, एच में जाएगा जीरो एट, एल में जाएगा टू फोर, ठीक है। ये देखो जीरो एट टू फोर। एक्सचेंज क्या करेगा, एच एल और डी के कंटेंट को चेंज कर देगा। डी में है zero eight double two, H L में है जीरो एट टू फोर, तो इसको एक्सचेंज को करेंगे, देखो एक्सचेंज हो गया। अब क्या है LHLD कि लोड करना हमें एच एल, एच एल को लोड करना है कहाँ से, zero eight three zero, zero eight three zero से, तो मतलब पहला जो लोकेशन है वो जाएगा एल में, यानी कि 56 जाएगा एल में और नेक्स्ट जाएगा एच में, ठीक है, एच में जाएगा एफ एफ। देखो 56 गया एल में, एच में गया एफ एफ, ठीक है। अ, अब है SHLD, इसका मतलब क्या है, एच एल का जो डेटा है, एच एल में जो डेटा पड़ा है वो मुझे स्टोर करना है जीरो एट थ्री टू पे, यानी कि यहाँ पे। तो यहाँ पे दो एट बाइट, 2 बाइट का डेटा है, तो पहले एल वाला आएगा फिर एच वाला आएगा, ठीक है। तो इसको स्टोर करूंगा देखो एल में 56 था तो यहाँ पे 56 स्टोर हो गया, और एच में एफ एफ था तो नेक्स्ट लोकेशन पे एफ एफ स्टोर हो गया, ठीक है। तो ये सारी इंस्ट्रक्शन हो गई और डेटा वाली सारी इंस्ट्रक्शन हमारी खत्म हो चुकी है। इसके बाद हम करेंगे अरिथमेटिक वाली इंस्ट्रक्शन। तो जैसे जैसे हमारी इंस्ट्रक्शन खत्म होगी उसके बाद हम प्रोग्राम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो इसमें कुछ डाउट हो तो कमेंट कर सकते हो, ठीक है। इसके नोट्स आपको पता ही है, लिंक ट्री पे अवेलेबल है, और Telegram Group का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में, उसको ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। और वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much.